आज की इस वीडियो में हम Learning का पूरा कंसेप्ट एक ही वीडियो में करेंगे। Learning से रिलेटेड जितने भी इसके अंदर टॉपिक्स आते हैं कि Learning क्या है, Learning की अलग-अलग परिभाषाएं क्या हैं, लर्निंग कर्व क्या है, लर्निंग प्लेटो क्या है, कौन-कौन से फैक्टर्स Learning को इफेक्ट करते हैं, कितने क्षेत्रों में Learning की जाती है, यानी कि इस पूरे टॉपिक का निचोड़ मैं आपको इस पूरी वीडियो में देने वाला हूं। वैसे तो इस टॉपिक को आप अपने मैडम से, गुरु से पढ़ चुके होंगे, लेकिन इस वीडियो को देखना जिसमें मैं आप लोगों को एक नए तरीके से Learning को कट टू कट बताने वाला हूं, जिसका लेवल होगा CTET का। कुछ चीज़ ज़्यादा नहीं, कुछ चीज़ कम नहीं, सिर्फ वो चीज़ जो आपके एग्ज़ाम में आएगी। तो ये पूरी वीडियो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण ही नहीं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और आप लोगों ने अगर हमारी बैक टू स्कूल की ऐप इंस्टॉल नहीं की हो तो कर लीजिए। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट कर चुके हैं। मॉक टेस्ट, नोट्स और पीडीएफ सब चीज़ें मिल जाएंगी और नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा हमारे मॉक टेस्ट के अंदर से आपका एग्ज़ाम आएगा। सब्सक्रिप्शन लिया है आज पटेल केशवेंद्र गंगवार ने, कल तीन लोगों ने लिया, कांता कुमारी, शिवम और अंकिता शुक्ला ने। आप भी लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अधिगम को शुरू करते हैं। Learning क्या है? सबसे पहले इस कंसेप्ट को हम समझेंगे। अधिगम क्या है, what is Learning. Gates और अन्य के अनुसार प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यानी कि Learning is a process of development, ये वुडवर्थ ने कहा है। अब देखिए, ये सीधे दो प्रश्न आपके बनते हैं कि गेट्स और अन्य के अनुसार Learning क्या है, आपके बिहेवियर के अंदर आया हुआ परिवर्तन, और Learning डेवलपमेंट का प्रोसेस है, ये किसने कहा, वुडवर्थ ने कहा। अब अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने Learning क्या है ये समझाने की कोशिश की। स्किनर ने कहा कि सीखना व्यवहार में एडजस्टमेंट करना है। वुडवर्थ ने कहा कि जब आप नए ज्ञान का निर्माण करते हो और नई चीजों को सीखते हो उसे ही आप अधिगम बोलते हैं। क्रो एंड क्रो ने कहा कि सीखना आदतों और ज्ञान या फिर कहें एप्टीट्यूड का अर्जन है। गिलफोर्ड ने कहा कि Learning से हमारे व्यवहार में जो परिवर्तन आता है उसी को आप Learning बोलते हैं। मार्जन ने कहा कि अधिगम की असफलता का कारण क्या है, सीखने की अस्पष्ट विधि। अगर इसको मैं और आपको अच्छे से बताऊं तो इन सब जो है परिभाषाओं को समझने के बाद आप तीन चार निष्कर्षों पर पहुंचते हैं कि सीखना व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है। मान लो एक बच्चे को साइकिल चलानी नहीं आती, उसने साइकिल चलानी सीखी तो उसके बिहेवियर में चेंज हुआ और वो हमेशा के लिए हो गया। एक बच्चे को काउंटिंग नहीं आती थी, उसने काउंटिंग सीख ली तो अब जब भी उससे कोई प्रश्न पूछेगा तो वो काउंटिंग करके उसका आंसर दे देगा। तो सीखना व्यवहार में परमानेंट चेंज है।
सीखने का प्रत्यक्ष रूप से निरीक्षण नहीं किया जा सकता, बल्कि व्यक्ति की क्रियाओं से यह स्पष्ट होता है। अब एक आदमी ने कितनी चीजें सीखी हैं आप उसको देखकर नहीं बता सकते, क्योंकि वो क्वांटिटेटिव नहीं है, वो क्वालिटेटिव है। क्योंकि सीखना मात्रात्मक नहीं है, गुणात्मक है। मात्रात्मक चीज का मतलब होता है जिसको माप सके, लेकिन गुणात्मक का मतलब है कुछ गुण जिनको आप माप नहीं सकते, बल्कि आदमी के बिहेवियर से जांच सकते हो। मान लो एक बच्चा आपके सामने खड़ा है राम, क्या आप बता सकते हो कि उसको काउंटिंग आती है या नहीं, सिर्फ उसे देखकर? बिल्कुल नहीं। आप ये उससे अगर क्वेश्चन पूछे काउंटिंग के, कि काउंटिंग से उसको आंसर देना पड़े, तो आप उसकी क्रियाओं से जान सकते हैं। तो सीखना प्रत्यक्ष रूप से आप नहीं देख सकते, सिर्फ आप उसकी क्रियाओं से उसे जो है परख सकते हैं। और ये इस नियम की तरफ इशारा करता है कि जो लर्निंग होगी वो क्वांटिटेटिव नहीं होगी, वो होगी क्वालिटेटिव, गुणात्मक प्रकृति होती है। चलिए, सीखना निरंतर प्रकृति में तनिक परिवर्तन में नहीं है, यानी कि सीखना होता है आपका धीरे धीरे, एकदम से कोई व्यक्ति नहीं सीखता, धीरे धीरे करके सीखता है, गलतियां कर करके सीखता है। सीखना अभ्यास और अनुभव पर आधारित है, यानी कि सीखने के अंदर आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, और जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपको एक्सपीरियंस होगा और उतना ही आपका सीखना स्थायी होगा। तो ये सीखने का पूरा निचोड़ है जो मैंने अब आपको बताया कि सीखना आखिरकार होता क्या है। अब बात करते हैं कि सीखने को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग द लर्नर। सबसे पहला है उचित वातावरण। एक बच्चे के लिए एनवायरनमेंट दो तरीके का होता है, पहला है मेंटल एनवायरनमेंट और दूसरा है फिजिकल एनवायरनमेंट। तो एक बच्चे का जो एनवायरनमेंट है वो दिशा देता है बच्चे के विकास को। तो एक अच्छे वातावरण के अंदर जहां पर बच्चे को सीखने के लिए मोटिवेट किया जाए और जहां पर बच्चे का चाइल्ड सेंट्रिक रूप से विकास हो, वही बच्चे का तरीका होगा जिससे बच्चा अच्छे से सीखेगा। तो एक अच्छा एटमॉस्फेयर सीखने को प्रभावित करता है। शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ। सीखने वाले की फिजिकल और मेंटल हेल्थ अगर अच्छी नहीं होगी तो वो अच्छे तरीके से सीख नहीं पाएगा, अगर अच्छी होगी तो वो फिजिकली और मेंटली किसी भी काम में हंड्रेड परसेंट अपना देगा और सीख पाएगा जल्दी से। तीसरा, अगर हम आपसे बात करें जो कारक है जो डिफाइन करता है लर्निंग को, वो है अधिगम विधि, लर्निंग मेथड। दो बच्चे हैं, एक का नाम है राम और दूसरे का नाम है रवीना। राम गलत तरीके से सीख रहा है, रवीना ठीक तरीके से सीख रही है, तो लर्निंग किसकी कारगर होगी? रवीना की, राम की नहीं। तो सीखने की जो विधि है वो भी डिफाइन करती है कि लर्निंग कितनी अच्छी होगी। देखिए, अधिगम को प्रभावित करने के लिए शिक्षण विधि या लर्निंग विधि, आप कुछ भी कहें, लर्निंग जो मेथड होता है वो होना चाहिए बच्चे की योग्यता और रुचि के हिसाब से।
आगे अभिप्रेरणा, मोटिवेशन। कोई भी सीखने वाला कितना मोटिवेटेड है, क्या वो बाहरी दबाव के कारण सीख रहा है या कोई आंतरिक आग उसके अंदर जल रही है जिससे कि वो किसी चीज़ को सीखना चाहता है। तो मोटिवेशन भी डिफाइन करेगी कि लर्निंग आपकी कितनी अच्छी होगी और कितनी गहन होगी। उसके बाद अध्यापक की भूमिका। अब देखिए, अगर आप एक ऐसे टीचर से पढ़ेंगे जिसको खुद चीज़ें नहीं आती हैं और जो खुद आपके लेवल का भी नहीं है, तो वो आपको क्या पढ़ाएगा। और एक टीचर जिसको पता है कि बच्चों को पढ़ाना कैसे है, उन्हें मौके देने हैं, वो अथॉरिटेटिव नहीं है, उसे पता है कि मुझे बच्चे के हिसाब से, उसकी चॉइस के हिसाब से मुझे बच्चे को खुद चुनने की आज़ादी देनी है कि उसे क्या पढ़ना है। तो रोल ऑफ टीचर भी जो है लर्निंग को प्रभावित करता है, क्योंकि लर्निंग उसकी देखरेख में ही होता है। इच्छा शक्ति, आपकी सीखने की इच्छा शक्ति कितनी है, विल पावर कितनी है आपकी। आप दबाव के कारण बैठे वहां पर पढ़ रहे हैं या आपके अंदर एक आग जल रही थी जिससे आप जो है किसी चीज को जानने के लिए इच्छुक थे और आप पढ़ रहे हैं। तो will to learn is the key to learning. आगे परिपक्वता, मैच्योरेशन। कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो आपको उम्र, एक निश्चित उम्र में ही जो है सीखी जाएंगी, आप उम्र से पहले उनको नहीं सीख सकते हैं। जैसे कि एक तीसरी क्लास के बच्चे को ट्रिग्नोमेट्री सिखाओगे वो नहीं सीख पाएगा क्योंकि वो मेंटली इतना मैच्योर नहीं है। ऐसे कुछ चीज़ें अगर आप फिजिकली मैच्योर होने के बाद जो सीख सकते हैं, आप बचपन में वो चीज़ नहीं सीख सकते, क्योंकि मैच्योरिटी भी डिफाइन करते हैं किसी चीज़ के सीखने को। आगे कार्य का समय और थकान, time of work and fatigue. अगर कोई काम ऐसा है जिसको सीखने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगे, तीन चार साल में आए और उसको सीखने में भी बहुत थकान हो, तो बहुत कम लोग उसे सीखना पसंद करते हैं। तो सीखने के लिए time of work and fatigue भी बहुत अहम रोल प्ले करती है। अगला अभ्यास विभाजन, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रैक्टिस। देखिए, अगर आप किसी काम को सीखने के लिए उसकी प्रैक्टिस में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगाना पड़े और आपको लगे कि आपका पूरा स्टेमिना, आपकी पूरी लाइफ एक ही काम के लिए इन्वेस्ट हो रही है और उसका आउटकम भी आपको नहीं मिल रहा, तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रैक्टिस आप करते हैं। क्या करते हैं आप, बड़े काम को छोटे-छोटे भागों में बांट लेते हैं। तो कोई काम अगर आप छोटे भागों में ना बांट पाएं तो उसको नहीं सीखेंगे आप। पाठ्यक्रमों की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ करिकुलम। अब देखिए, किसी भी चीज़ की लर्निंग के लिए आप उस चीज़ को सीखने के लिए प्लानिंग बनाते हैं। जैसे कि अगर किसी बच्चे को पढ़ना है तो वो अपना पूरा स्कूल उसके लिए करिकुलम बनाता है। तो जो करिकुलम की संरचना है, यानी कि जो आपकी प्लानिंग है किसी चीज़ को सीखने की, वो भी डिफाइन करेगी कि आपका सीखना कितना अच्छा होगा, आपका सीखना कितना कम होगा। तो देखिए कितने कम टाइम में लर्निंग क्या है, उसकी सबसे पहले हमने परिभाषाएं देखी, उसके बाद हमने लर्निंग को समझा चार मेन पॉइंट में, और फिर लर्निंग को इफेक्ट करने वाले कारक हमने देखे। अब एक और टॉपिक लर्निंग में जो आता है वो है लर्निंग कर्व, अधिगम वक्र क्या होते हैं। देखिए, स्किनर ने ग्राफ पेपर पर आंकड़ों से निर्मित एक चित्र को अधिगम वक्र कहा है।
अधिगम वक्र आखिरकार है क्या? देखिए, अधिगम वक्र लर्निंग कर्व एक डायग्राम होते हैं जिनसे लर्निंग की जो है उन्नति का पता लगता है कि लर्निंग कैसे चल रही है, क्या लर्निंग उसी गति से चल रही है, क्या लर्निंग कम हो गई है या लर्निंग बहुत ज़्यादा हो रही है। तो स्पीड ऑफ लर्निंग यहां से पता चलता है। तो अधिगम वक्र क्या होगा? अधिगम वक्र सीखने की प्रगति के सूचक हैं। याद रखना, ये हमेशा क्वेश्चन आया है कि अधिगम वक्र का मेन काम क्या है? सीखने की गति के, सीखने की प्रगति के सूचक, यानी कि सीखना कितना जारी है और कितना किसी ने सीखा है और कितनी प्रोग्रेस हो रही है। तो इससे लर्निंग की प्रोग्रेस के बारे में आप पता करते हैं। लर्निंग जो कर्व होते हैं वो चार तरीके के होते हैं। सबसे पहला कर्व होता है आपका सरल रेखीय, स्ट्रेट लाइन कर्व। अब देखिए इसे जो है स्ट्रेट लाइन कर्व क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें सीखने की जो क्रिया है एक समान नहीं होती, इसमें हमेशा सीखना चलता रहता है। आपने देखा कि ये ऊपर ऊपर चलती जा रही है, तो ऊपर ऊपर चलती जा रही है तो इसमें सीखने की क्रिया हमेशा समान नहीं रहेगी और इसमें हमेशा क्या होगा, इसमें प्रगति हमेशा रहती है। इसको आप याद रखना, प्रगति हमेशा, इसमें प्रगति हमेशा नहीं, अतः सीखने में सरल रेखीय वक्र नहीं बनते हैं। तो अब देखिए यहां पर आपने देखा ऋणात्मक उन्नति सूचक वक्र, नेगेटिव या कॉन्वेक्स एक्सेलरेटेड कर्व। इस प्रकार के वक्र में अधिगम की क्रिया में प्रारंभ में सीखने की गति अधिक होती है, लेकिन बाद में धीरे धीरे इसके सीखने की गति इसमें कम पड़ जाती है। आपने देखा कि शुरुआत में सीखने की गति तेज, लेकिन बाद में धीरे धीरे ये सीखने की गति देखिए यहाँ पर कम हो गई। इसमें सीखने की गति डायरेक्ट बढ़ती जा रही है, लेकिन इसमें सीखने की गति ऐसे देखिए यहाँ पर फॉलो कीजिए मेरे लेजर पॉइंटर को कि इसमें धीरे धीरे क्या हो रहा है, नीचे डिप हो रही है ये, ठीक है। यानी कि शुरू में सीखने की गति बहुत तेज, लेकिन अभ्यास करते करते बाद में इसकी गति ढीली हो जाती है। जो तीसरे प्रकार का है वो धनात्मक उन्नति सूचक है, जिसे पॉजिटिव या कनकेव एक्सेलरेटेड कर्व भी कहा जाता है। इसका मतलब क्या है? देखिए इस वक्र में शुरू में जो सीखने की गति होती है वो स्लो होती है, लेकिन जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते हैं वैसे वैसे आपकी स्पीड सीखने की बढ़ जाती है। फिर तीसरा होता है मिश्रित वक्र, जिसे कंबाइंड या फिर एस टाइप ऑफ कर्व भी कहा जाता है। इसका मतलब क्या है? देखिए इस प्रकार के वक्र में पहले सीखने की गति धीमी रहती है, फिर तेज होती है, फिर धीमी होने लगती है, ठीक है। यानी कि पहले धीमी, फिर तेज, फिर धीमी। तो ये चार प्रकार के हमारे वक्र थे जिन्हें आप अच्छी तरीके से समझ गए हैं। अब अधिगम वक्र के बाद भी दोस्त एक नया टॉपिक इसमें आता है, अधिगम पठार, जिसे लर्निंग प्लेटो कहा जाता है। लर्निंग प्लेटो का क्या है आपका? आपने देखा कि कई बार क्या होता है कि लर्निंग उसी स्पीड से नहीं रहती। देखिए जो पहला वक्र था वो तो एक्सेप्शन था, लर्निंग कभी ऐसे नहीं होती है पहले वाले की तरह की हमेशा बढ़ती ही जाए। यहां पर आपने देखा कि लर्निंग शुरू में बढ़ी, फिर बाद में कम होती चली गई। तो लर्निंग हमेशा कहीं ना कहीं अवरुद्ध होगी, रुकेगी जरूर। आप किसी भी चीज को सीखने लग जाए, मान लो आपने, हम्म, मान लो आपने क्रिकेट खेलना शुरू किया तो एक लेवल ऐसा आएगा कि आप अपनी स्किल को उससे आगे नहीं बढ़ा पाएंगे और उसके कारण बहुत कुछ हो सकते हैं जो कि हम अधिगम पठार के कारणों में चर्चा करेंगे। जैसे कि कोई बच्चा मैथ्स में काफ़ी अच्छा है तो वो एक लिमिट में जाकर मैथ्स में वहां पर जाकर रुक जाएगा कहीं कि इससे ज़्यादा अब मैं क्या करूं। बहुत सारे कारण होते हैं जो हम जो अब हम जो है डिस्कस करेंगे। तो अधिगम पठार का मतलब क्या हुआ कि लर्निंग की प्रक्रिया में एक ऐसी सिचुएशन आ जाना जहां पर लर्निंग की जो स्पीड है उसमें कोई भी प्रोग्रेस नहीं हो। इसे आप लर्निंग कर्व कहते हैं। इसे आप क्या कहते हैं? Learning curve. सीखने की गति में कोई भी प्रगति आपको दिखाई नहीं देगी इस टाइम पीरियड में। इसी को आप अधिगम के पठार बोलते हैं। अब ऐसा होता क्यों है? इसके कई रीजन है। पहला है विषय का कठिन होना। मान लो अगर कोई जो चीज आप सीख रहे हो वो बहुत ज्यादा टफ है तो क्या होगा, ज्यादा नहीं सीख पाओगे आप और सीखना आपका क्या होगा, थमसा जाएगा। सीखने की गलत पद्धति के कारण आप जिस चीज को सीख रहे हैं और उसको सीखने की पद्धति ही यानी कि जो तरीका है वही आपने गलत चुन लिया है तो आप क्या सीखना बढ़ता रहेगा? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। विषय में रुचि न होने के कारण जिस चीज को आप सीख रहे हैं उसके अंदर आपका इंटरेस्ट नहीं है तो आपका सीखना कहीं ना कहीं जाकर रुक जाएगा और आप सीख नहीं पाएंगे। अभ्यास की कमी के कारण, देखिए चाहे आपको कोई चीज़ पसंद हो चाहे ना हो, लेकिन अभ्यास आपने नहीं किया तो लर्निंग प्लेटो आना ही आना है। संतुष्टि की भावना आ जाने पर, यानी कि जिस काम को आप सीख रहे हैं और आपके मन में आए कि यार बहुत सीख लिया मैंने अब, तो उसी टाइम पर आपके सीखने की गति जो प्रोग्रेस होगी वो ढीली हो जाएगी। आदतों में परिवर्तन होने के कारण, मान लीजिए आप कोई ऐसा काम सीख रहे थे जिसमें पहले आपको इंटरेस्ट था लेकिन अब आपको उसकी आदत नहीं है, आपकी आदत बदल गई है, यानी कि आपको जिम में जाने की आदत थी तो आप जो है बाइक चलाना सीख रहे थे, लेकिन आपने जिम में जाना बंद कर दिया तो आपको बाइक की भी जरूरत नहीं है, नहीं सीखनी है। तो आदतों में परिवर्तन के कारण भी लर्निंग प्लेटो आ जाता है। सीखने वाले का एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाने पर, देखिए कई काम जो बच्चे बाल्यावस्था में सीखना कर, शुरू करते हैं, कुछ चीजें, मान लीजिए बचपन में आपने बैडमिंटन खेलना शुरू किया, दो महीने तक आपने कोचिंग ली बैडमिंटन की और आप अच्छा खेलने लगे, लेकिन जैसे ही आप किशोरावस्था में गए, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी में लग गए और जो चीज़ आपने सीखी थी उसके अंदर लर्निंग प्लेटो आ गया, रुक गया है आपका प्रोसेस। आगे शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य ठीक नहीं होने के कारण, देखिए अगर कोई मानसिक या शारीरिक रूप से दिक्कत अगर आ जाए और किसी चीज़ का सीखना आप शुरू कर चुके थे तो उसके अंदर अवरुद्ध या कहें कि प्लेटो आना हंड्रेड परसेंट श्योर है ही। तो देखिए आज की इस वीडियो में, वैसे स्मार्ट बोर्ड पर आप लोगों को ये सब चीज़ें मैं आके महंगे महंगे कैमरों से पढ़ाता तो लाखों में व्यूज़ आते, लेकिन इस वीडियो में मैं मैक्सिमम कितने स्टूडेंट्स को सोच रहा हूँ, मैक्सिमम चार हज़ार भी व्यू इस पे नहीं आएंगे, लेकिन जो चार हज़ार स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख लेंगे, मैक्सिमम बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा के पास पहुँचेगी भी नहीं है, तो उन लोगों को मैं गारंटी देता हूँ कि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा। कम समय में आपको लगभग ये पूरा चैप्टर मैंने करा दिया है। आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें मैं करवा रहा हूं चैनल को, तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, और भी वीडियोस आपको दे दी जाएंगी। टेक केयर दोस्तों। और हमें बदलनी है ये चीज़ कि यूट्यूब के ऊपर खोखली चीज़ें तैरती रहें।
सबके सामने और दमदार चीज़ें डूब जाए, लेकिन कोई बात नहीं। सेम जो क्या बोलते हैं, आप लोगों के सामने बातें बोलना वैसे ठीक नहीं, क्योंकि सेम ऑडियंस है, क्योंकि मुझे पता लग जाता है your audience also watched that उसमें, लेकिन बताना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट वीडियो में इससे भी ज़बरदस्त आपको जो है टॉपिक कराने वाला हूँ, तो तैयार रहिएगा।